हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha और Anuradha Care चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के दौरान आपको clots या फिर Heavy Bleeding हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पहले हम जानते हैं कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग क्या है। जनरली इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग एक लाइट ब्लीडिंग या फिर हल्का ब्लीडिंग होता है जो कि इम्प्लांटेशन के दौरान होता है, यानी कि जब आपका फर्टिलाइज्ड एग आपके यूट्रस के लाइनिंग में इम्प्लांट होता है या फिर आरोपित होता है। जनरली ये जो इम्प्लांटेशन का प्रोसेस है वो फर्टिलाइजेशन होने के लगभग छः से दस दिन के अंदर होता है। और जब फर्टिलाइज्ड एग यूट्रस में इम्प्लांट होता है तो यूट्रस के लाइनिंग में जो ब्लड वेसल होता है वो ब्रस्ट होता है या फिर रप्चर होता है, तो इसके वजह से थोड़ा बहुत ब्लीडिंग हो सकता है, जिसको कि हम इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कहते हैं। जनरली ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग आपके ओवुलेशन के लगभग सात से दस दिन के बाद, यानी कि आपके नेक्स्ट पीरियड के ड्यू डेट के जस्ट तीन चार दिन पहले या फिर एक हफ्ते पहले ही हो सकता है। इसीलिए काफ़ी सारे महिलाएं इसे पीरियड समझ लेते हैं। लेकिन इम्प्लांटेशन के दौरान इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के साथ साथ आपको कुछ और भी सिम्टम्स नज़र आ सकते हैं, जैसे कि आपको सिर दर्द महसूस हो सकता है, आपकी लोअर बैक में पेन हो सकता है, आपके पेट के निचले हिस्से में यानी कि नाभि के निचले हिस्से में थोड़ा बहुत क्रैम्प महसूस हो सकता है, आपका ब्रेस्ट में टेंडरनेस फील हो सकता है और साथ ही साथ आपको स्लाइटली नॉजियस भी लग सकता है। चलिए हम जानते हैं कि ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कितना हैवी हो सकता है। पहले ही मैंने बताया है कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग बहुत ही लाइट होता है, मैक्सिमम टू मैक्सिमम ये एक से दो दिन तक चल सकता है। एक टाइम पर चार पांच बूंद ब्लीडिंग होकर रुक जाता है, फिर दो चार घंटे के बाद फिर से चार पांच बूंद ब्लीडिंग हो सकता है, ऐसे ही हो सकता है। इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के दौरान पैड या फिर टैम्पोन यूज करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है, लेकिन रेयर केस में इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग हैवी भी हो सकता है। अगर एक महिला को ब्लीडिंग डिसऑर्डर हो या फिर उनका क्लॉटिंग डिसऑर्डर यानी कि उनका क्लॉट सही से फॉर्मेशन नहीं हो रहा हो तो ही उनको इम्प्लांटेशन के दौरान Heavy Bleeding हो सकता है, जो कि बहुत ही रेयर है। क्या इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग रेड हो सकता है? जनरली इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग का कलर रेड नहीं होता है, इसका कलर लाइट पिंक हो सकता है या फिर रस्ट ब्राउन हो सकता है। और पीरियड्स के दौरान जो ब्लीडिंग होता है उसका कलर डार्क रेड होता है, लेकिन इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के दौरान जो ब्लीडिंग होता है उसका कलर लाइट पिंक या फिर डार्क ब्राउन ही हो सकता है। क्या इम्प्लांटेशन के दौरान क्लॉट यानी कि खून के थक्के भी आ सकते हैं? तो इसका आंसर है कि इम्प्लांटेशन के दौरान खून के थक्के या फिर क्लॉट नहीं आ सकते हैं। जनरली सिर्फ हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग के दौरान ही क्लॉट फॉर्मेशन होते हैं। और एक बात पर भी आपको ध्यान रखना है कि पीरियड्स के अलावा अगर महीने में किसी भी टाइम पर आपको ब्लीडिंग होता है वो हमेशा इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग नहीं होता है।
सो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग के अलावा दूसरे जो कारण होते हैं ब्लीडिंग होने में, वो है कि अगर महिला को ब्लीडिंग डिसऑर्डर यानी कि हीमोफीलिया हो या फिर उनका सर्वाइकल इन्फेक्शन या फिर एसटीडी हुआ हो। इसके अलावा अगर महिला ने कोई भी बर्थ कंट्रोल मेथड यूज़ किया है, जैसे कि इंट्रा यूटेरिन डिवाइस यूज़ किए हैं या फिर बर्थ कंट्रोल पील यूज़ किए हैं, तो हार्मोन के इम्बैलेंस के कारण से भी उनको ब्लीडिंग हो सकता है। इसके अलावा अगर उनके यूटरस में फाइब्रॉइड्स यानी कि नॉन कैंसरस यूटेरिन आउटग्रोथ होता है या फिर पॉलिप्स यानी कि यूटेरिन सेल ग्रोथ होता है, तो भी इन सारे प्रॉब्लम के वजह से उनको पीरियड्स में बीच में स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग नज़र आ सकता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग को लेकर आपके मन में जो शंका था वो क्लियर हो गया होगा। सो और एक नई वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए stay healthy and stay happy.